आज हम लोग बाघ गुफा के बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जानते हैं कि इन गुफाओं का निर्माण कब हुआ। तो ये गुफाएँ 500 से 700 ईस्वी के मध्य निर्मित की गई। इन गुफाओं को प्राचीन ग्वालियर रियासत में पाया गया था, परंतु स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात ये गुफाएँ मध्य प्रदेश राज्य में पाई जाती हैं। इन गुफाओं की खोज का परिचय एवं चाक्षुष विवरण सन 1818 ईस्वी में लेफ्टिनेंट डेंजरफील्ड ने बम्बई से प्रकाशित किया था। ये गुफाएँ मध्य प्रदेश के धार ज़िले में इंदौर से लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर दूर और अजंता से 400 किलोमीटर दूर स्थित हैं। धार तक पहुँचने के लिए हमें पहले मोहो रेलवे स्टेशन से रेलगाड़ी द्वारा सत्तासी मील का मार्ग पार करना पड़ता है। उसके पश्चात मोटर गाड़ियों से हम लोग धार से बाघ कस्बे तक का मार्ग तय करते हैं। ये बाघ कस्बा नर्मदा नदी की सहायक नदी बाघनी नदी के तट पर स्थित है। चूँकि बाघनी नदी के तट पर स्थित होने के कारण इस ग्राम का नाम बाघ पड़ा और यहाँ स्थित गुफा का नाम बाघ गुफा पड़ा। इन गुफाओं का उन्नीस सौ उनतीस वाली जीर्णोद्धार योजना के समय पांडव गुफा से प्राप्त ताम्रपत्र से ज्ञात होता है कि इनका प्राचीन नाम कलायन या कलयन था। यहाँ पर कुल नौ गुफाएँ हैं, जिनमें से पाँच गुफाओं में चित्र प्राप्त हुए हैं। चार का मार्ग अवरुद्ध होने के कारण इनके चित्रों के बारे में कोई ज्ञान प्राप्त नहीं है। पहली गुफा जो है उसका नाम गृह गुफा है, दूसरी पंचपांडु, तीसरी हाथी खाना, चौथी रंगमहल, पांचवी पाठशाला। सर्वाधिक चित्र जो हैं वो पाठ रंगमहल में ही मिले हैं। गुफा संख्या जो छः, सात, आठ, नौ का मार्ग अवरुद्ध होने के कारण इनके नाम नहीं रखे जा सके हैं। बाघ गुफा की चट्टानें भुरभुरे बलुए पत्थर की हैं। काले, सफ़ेद तथा हिरौंजी के लाल रंग से उत्तम आलेखन बनाए गए हैं तथा लाल, पीले, नीले विरोधी रंगों का प्रयोग किया गया है। तो सबसे पहली गुफा जो है उसका नाम गृह गुफा है। इस गुफा में कोई मूर्ति या चित्र नहीं है। ये गुफा कमरे के समान है। इसमें चार स्तंभ मात्र बने हैं। दूसरी गुफा जिसे हम पंच पांडु के नाम से जानते हैं, इस गुफा में एक वर्गाकार चैत्य बना है जिसे तीन ओर से छोटी छोटी कोठरियों कोठरियाँ काट कर बनाई गई हैं। बाद बाहर की ओर स्तंभों पर आधारित बरामदा है।
बरामदा है। पीछे एक स्तूप चैत्यदार बना हुआ है। इससे यह पता चलता है कि यह पूजा उपासना का स्थान रहा होगा। तीसरी गुफा का नाम हाथी खाना है। हाथी खाना गुफा में कोठरियों में टेम्परा चित्रों के कुछ आलेखन बने मिले हैं। इन गुफाओं में दो मंडप यानी हाल हैं। इन गुफा की दीवारों पर बुद्ध पूजा के चित्र बने हुए हैं। चौथी रंग महल। इस गुफा में अब तक सबसे सुंदर चित्र प्राप्त हुए हैं और अवशेष भी सुरक्षित हैं इनके। इन गुफाओं का मध्य का मंडप चौरासी फुट लंबा है। यहाँ के दरवाजों पर ब्रैकेटों में जो मूर्तियाँ हैं, वह सांची की शैली के समान है और पांचवी है पाठशाला। इस गुफा का क्षेत्रफल पंचानवे गुणे चौवालीस फुट है। इसके दोनों ओर स्तंभों की पंक्तियाँ हैं। इस गुफा की छतों, स्तंभों तथा दीवारों पर टेम्परा चित्र बने हुए हैं। जो हमारी चौथी गुफा है रंगमहल, उसमें जो छह चित्र प्राप्त हुए हैं वो इस प्रकार है। पहला है वियोग यानी शोकाकुल महिला, दूसरा है मंत्रणा जिसमें कुछ पुरुष बैठे मंत्रणा कर रहे हैं, तीसरा है देव पुरुषों का आकाश विचरण, चौथा है गायिकाएँ या गायक दल, पांचवा है नृत्यांगनाएँ या वादिकाएँ और छठा है शोभा यात्राएँ। इस प्रकार ये कुल छह चित्र Bagh गुफा में प्राप्त हुए हैं जो कि उत्तम कोटि के हैं। इस प्रकार Bagh गुफाओं का विवरण डेंगरफील्ड ने हम लोगों को प्रस्तुत किया और Bagh गुफाओं का ज्ञान कराया। अब हम लोग अगली गुफा की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है Singirya गुफा। ये गुफाएँ भारत में नहीं हैं, ये श्रीलंका में स्थित हैं। ये गुफाएँ कोलंबो में उत्तर पूर्व में लगभग एक उत्तर पूर्व में लगभग एक सौ पैंसठ किलोमीटर दूर मटाले जिले में स्थित हैं। श्रीलंका में प्राप्त बौद्ध धर्म की संबंधित ये गुफाएँ बहुत ही उत्कृष्ट मानी जाती हैं। यहाँ तक पहुँचने का मार्ग जल या वायु है, यहाँ पैदल मार्ग नहीं है क्योंकि इन गुफाओं तक पहुँचने के लिए हमें समुद्र को पार करना पड़ता है। ये गुफाएँ श्रीलंका द्वीप में स्थित हैं। अब इनकी खोज जानते हैं कि इनकी खोज और रचना कब हुई। तो 1830 ईस्वी में ब्रिटिश फौज के एक पदाधिकारी मेजर फोर्मस ने को एक यात्रा के दौरान इन गुफाओं का पता चला। सिंह पता चला सिंघल को श्रीलंका, ताम्रपर्णी, अमरद्वीप और आम के द्वीप गठित होने के कारण आम्रद्वीप भी कहा जाता है। भारत के मौर्य सम्राट ने तीसरी शती ईसा पूर्व में अपने पुत्र को बौद्ध वृक्ष की शाखा लेकर तथा अपनी पुत्री संघमित्रा को बौद्ध बौद्ध धर्म प्रचारार्थ श्रीलंका भेजा था। तभी से भारत तथा श्रीलंका के मध्य सांस्कृतिक आदान प्रदान की कहानी लिखी जा रही है। आचार्य बुद्ध घोष ने अपने रचित ग्रंथ विशुद्ध मग्ग में श्रीलंका के प्राचीन चित्र ठिकानों का उल्लेख किया है। यहाँ कुल छः गुफाएँ हैं या अंताकक्ष हैं, जिनमें कुल 21 रूपानी स्त्रियों के चित्र प्राप्त हुए हैं। छह गुफाओं में दो अंताकक्ष हैं। पहले कक्षा में सत्रह व दूसरी में चार आकृतियाँ हैं। इन गुफाओं में नीले रंगों का प्रयोग बिल्कुल नहीं किया गया है। यहाँ लाल, काले, पीले तथा सफ़ेद हरे रंगों का प्रयोग किया गया है। यहाँ की प्रविधि टेम्परा है और यहाँ अप्सरा का एक उत्तम चित्र प्राप्त हुआ है, जो कि Singirya की उत्कृष्टता को दर्शाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि Bagh गुफा और Singirya गुफा में बौद्ध धर्म से संबंधित बहुत सा कला वैभव बिखरा पड़ा है। इन गुफाओं का जो विवरण है वो हमको प्राचीन लेखों में मिलता है और हम इन गुफाओं के द्वारा ही जान सकते हैं कि भारत में प्राचीन प्राचीन काल में कितना कला का वैभव था, कला की क्या।